नमस्कार, challenge news 24 में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ शिवांगी। खबरों को देखें विस्तार से।
भानु वर्मा के शपथ लेते ही खुशी से झूमे परिजन। जालौन से पाँच बार के सांसद भानु प्रताप सिंह वर्मा को आज मोदी के दूसरे कार्यकाल के मंत्रिमंडल के विस्तार में जगह मिलने से परिजनों और उनके शुभचिंतकों में खुशी है। जैसे ही जालौन गरौठा भोगनीपुर के सांसद भानु प्रताप सिंह वर्मा को राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा शपथ दिलाई गई, पूरे परिवार में खुशी देखने को मिली। सांसद की पत्नी, पुत्र, पुत्र वधु और नाती सभी लोग शपथ ग्रहण को टीवी पर देखते रहे। जैसे ही उन्होंने शपथ पूरी की, सभी लोगों ने ताली बजाकर स्वागत किया। बता दें कि मोदी के मंत्रिमंडल में पहली बार बुंदेलखंड से प्रतिनिधित्व मिला है। मोदी सरकार के पहले मंत्रिमंडल में अभी तक कोई भी बुंदेलखंड से मंत्री नहीं बनाया गया, लेकिन बुंदेलखंड से भाजपा सांसद भानु प्रताप वर्मा को पहली बार मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद परिजन खुशी से झूम उठे। भाजपा सांसद भानु प्रताप वर्मा की पुत्र वधु दीक्षा का कहना है कि उन्हें उम्मीद थी कि मोदी जी जरूर इस बार अपने मंत्रिमंडल में शामिल करेंगे, क्योंकि पिताजी पाँच बार से सांसद हैं और वह भारतीय जनता पार्टी में लगातार संगठन को मजबूत करने का काम कर रहे थे। वहीं उनके पुत्र अजय भान का कहना है कि उन्हें बहुत खुशी है कि पिताजी को मोदी के मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। जालौन यूपी से आशीष सोनी की रिपोर्ट।
जी बताएँ।
उसके बाद यही है कि धन्यवाद योगी जी का जो उन्होंने अपने मंत्रिमंडल में शामिल किया उनको और लगातार बुंदेलखंड का यशस्व बने बना बने हैं वो। और यही है कि वो आगे भी ऐसा ही काम करते रहें और बीजेपी के लिए लगातार
काम करें।
काम करें।